आप सभी को मेरी तरफ से जय माता दी। माता रानी का पवित्र पर्व नवरात्रि चल रही है। माता रानी प्रत्यक्ष रूप में पृथ्वी में विद्यमान हो चुकी है और हर भक्त हर साधक के यहाँ प्रत्यक्ष रूप में विद्यमान है और साथ ही आपकी आराधना को, आपकी भक्ति को भली भांति देख रही हैं, सुन रही हैं और साथ ही आपको ढेर सारा आशीर्वाद भी प्रदान कर रही हैं, क्योंकि माता जगत जननी सभी भक्त की प्रिय है। जो भी भक्त उन्हें प्रेम पूर्वक बुलाते हैं वो तुरंत दौड़ी चली आती हैं। उनके लिए ना ही कोई भक्त छोटा होता है, ना ही कोई भक्त बड़ा होता है, उनके लिए सब भक्त समान होते हैं। लेकिन उनमें भी कोई बिरले भक्त होते हैं जो माता रानी के बेहद करीब होते हैं, जो माता रानी के लिए अपना जीवन समर्पित करे हुए हैं, जिन्हें माता रानी के प्रेम के अलावा दूसरा कोई भी प्रेम ऊपर नहीं लगता, यानी माता रानी के प्रेम से बढ़कर किसी और चीज में उसे प्रेम नहीं दिखता। ऐसे भी बिरले भगत अपने भारतवर्ष में हैं। तो इस नवरात्रि में मैं आपको कुछ विशेष बातें बताना चाहता हूं जिसके बिना नवरात्रि व्रत चाहे नवरात्रि का दिन यानी ये पर्व अधूरा माना जाता है। अगर आप 9 दिन का व्रत किए हैं तो ये नियम आपको जानना अति आवश्यक है। मैं वीडियो को लंबा करने के लिए ये सारी बातें कदापि नहीं बोल रहा हूं, आपको समझाने के लिए ये सारी बातें बता रहा हूं। जो बातें शास्त्रों में लिखित है वही बातें मैं आप सभी को कहूंगा, ताकि आपके मन में ये शंका न रह जाए कि मैं जो सारी बातें कह रहा हूं वो सारी बातें काल्पनिक है, तो आप वीडियो कट करके चले जाते हैं। तो शास्त्रों में लिखित बातें मैं आप सभी को बता रहा हूं कि वो 5 कौन सी बातें हैं जिसके बिना नवरात्रि अधूरी मानी जाती है, जिसमें सबसे नंबर 1 पर है नवरात्रि हवन। जो नवरात्रि में हवन किया जाता है उसके बारे में शास्त्रों में क्या लिखित है भली भांति सुनिएगा। किसी भी पूजा या उपवास को तब तक पूरा नहीं माना जाता जब तक हवन ना किया जाए। नवरात्रि में हवन जरूर करना चाहिए, यह आपके उपवास को पूरा करता है, इसके बिना आपकी पूजा पूर्ण नहीं होगी। हवन करने से मानसिक शांति और सकारात्मक ऊर्जा भी प्राप्त होती है। यानी शास्त्रों के कहने का मतलब है कोई भी व्रत व उपवास, यानी केवल नवरात्रि ही नहीं, आप कोई भी व्रत उपवास कर रहे हैं वो तब तक पूर्ण नहीं मानी जाएगी जब तक आप हवन न कर लें। हवन करने से आपकी पूजा संपूर्ण मानी जाती है। ठीक है, यही बातें शास्त्रों में लिखित है। नंबर 2 पर चलते हैं। इसमें नंबर 2 पर है कन्या पूजन। नवरात्रि की पूजा में कन्या पूजन बेहद ही शुभ माना जाता है। वह सभी कन्या देवी के समान होती है, इसलिए अष्टमी या नवमी के दिन कन्या पूजन करना चाहिए। हालांकि आम दिनों में कन्याओं की सेवा करनी चाहिए, यह बेहद खास माना जाता है। यानी कन्या पूजन नंबर 2 के स्थान पर है जो आपको अवश्य करनी चाहिए। कई लोग मैं देखता हूं केवल वैसे ही 9 दिन का व्रत कर लेते हैं, कन्या पूजन नहीं करते हैं। ऐसे भी मनुष्य है, तो उसे मैं भली भांति बता दूं कि कन्या पूजन आप 9 दिन के व्रत में अवश्य करें, चाहे आप अष्टमी में करें चाहे नवमी में करें, आपका दिल जिस दिन करे उस दिन करें। वैसे तो पंचांग में जो लिखित हो उसी डेट पे करना चाहिए, बाकी आपकी मर्जी है।
और साथ ही इसमें जो ये बातें लिखित है कि आम दिनों में भी कन्याओं की सेवा करनी चाहिए, यानी केवल नवरात्रि में ही नहीं, अन्य समय में भी आप कन्या यानी जो भी देवी रूप में यानी जो भी बालिकाएं जो भी बच्ची हैं उनकी सेवा करनी चाहिए, उनसे लड़ाई झगड़ा मारपीट ना करें। चलते हैं तीसरे नंबर की ओर। तीसरे नंबर में लिखित है कलश स्थापना। नवरात्रि पूजा में कलश स्थापना अपना अलग महत्व है। देवी पुराण के अनुसार मां भगवती की पूजा से पहले कलश स्थापना जरूरी है। कहा जाता है कि पूजा के दौरान कलश को देवी की शक्ति का प्रतीक के रूप में स्थापित किया जाता है, इसलिए कलश को स्थापित करना ना भूलें। आदि शक्ति जगदम्बा की आराधना या नौ दिन का व्रत करने वाले से मेरा अनुरोध यही है कि कई लोग मैं देखता हूं कि बिना ही कई लोगों को मैं देखता हूं कि व्रत रह जाते हैं, कलश स्थापना नहीं करते हैं, कारणवश भले ही कोई भी कारण हो, लेकिन आप ऐसा ना करें। शास्त्रों में ये वर्जित माना गया है। बाकी करना ना करना आपकी इच्छा है। देवी रूप में, प्रत्यक्ष रूप में वरुण देवता सहित सभी देवता आपके घर में विराजमान रहते हैं, चाहे पंडाल में विराजमान रहते हैं, चाहे किसी भी जगह जहां आप कलश स्थापना करें वहां विराजमान रहते हैं। तो कहा गया शास्त्रों में कि बिना कलश के नवरात्रि व्रत चाहे नौ दिनों का आप पूजा पाठ कदापि ना करें। संभव हो तो कलश स्थापना अवश्य ही करें। चलते हैं चौथे नंबर की ओर। चौथे नंबर में लिखित है आरती करना। आमतौर पर व्यस्त रहने के कारण कुछ लोग आरती किए बगैर ही उपवास रख लेते हैं, हालांकि यह तरीका गलत है। यदि आप नवरात्रि का उपवास कर रहे हैं तो नियम अनुसार आरती करें, इससे आपके व्रत को पूर्ण माना जाता है। सही बात है, शास्त्र में जो लिखित है और मैं जो बोलने जा रहा हूं वो भी सत्य है। देखता हूं मैं आजकल कि नवरात्रन का व्रत सभी लोग आजकल कर रहे हैं, मॉडल जमाना हो गया है, लेकिन वो चल जा रहे हैं काम करने, ठीक है, वो चले जा रहे हैं जॉब करने, आरती कौन करेगा भाई? आप तो कह रहे हैं ड्यूटी समय हो गया, संभव नहीं है। अरे नहीं संभव है तो केवल दिखावे के लिए नवरात्रन व्रत नहीं रहा जाता है। आपको कोशिश ये करें कि दोपहर का अगर ना आरती हो सके, यानी आप ड्यूटी जा रहे हैं तो सुबह शाम तो आप घर पे रहेंगे ना, अगर सुबह शाम ना हो तब तो समझ में आ रहा, कम से कम एक टाइम तो रहेंगे, या तो सुबह रहेंगे या तो रात में रहेंगे, ये तो संभव है। तो आप बिना आरती किए घर से बाहर ना निकले। अगर आप अगर आप घर पे सुबह ना हो तो कम से कम जब शाम को घर वापस आए तब तो देवी की आरती करना अति आवश्यक है, क्योंकि बिना आरती की पूजा पूर्ण नहीं मानी जाती। यानी आप 10 घंटा लगातार पाठ कर रहे हैं, शास्त्रों का अध्ययन कर रहे हैं, देवी का आह्वान कर रहे हैं, लेकिन अगर आपने अंत में आरती नहीं की तो भी आपकी पूजा अधूरी मानी जाएगी, आपकी, आपका पाठ अधूरा माना जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नंबर पांचवें की तरफ। इसमें लिखित है कि माता का श्रृंगार।
आपकी पूजा में माता का सोलह श्रृंगार होना बेहद जरूरी है, जिनमें बिंदी, सिंदूर, लाल चूड़ी, मेहंदी, बाजूबंद, हाथ फूल, मांग टीका, झुमके, नथ, काजल, मंगलसूत्र, लाल चुनरी, कमर बंद, कुमकुम, पायल और बिछिया का नाम शामिल है। यानी सोलह श्रृंगार होना माता का अति आवश्यक है। भले ही वो कम कीमत का हो, भले ही ज़्यादा महंगा आप ना खरीद सकते हो, फिर भी माता रानी को सोलह श्रृंगार अर्पित आप अवश्य करिए। अगर मूर्ति रूप में विराजमान है तो माता का श्रृंगार आप अवश्य करिए। इससे आपको अत्यंत इससे आपको अत्यंत शुभ फल प्राप्त होगा और माता रानी की असीम अनुकंपा आपको प्राप्त होगी। ये जो मैंने पांच विशेष उपाय और विशेष नियम नवरात्रि के दौरान मैं आप सभी को बताया हूं, ये सारी बातें शास्त्रों में लिखित है, कहीं कहाई बात बिल्कुल नहीं है, काल्पनिक बात बिल्कुल नहीं है। जो बात मैं बताया हूं वो बिल्कुल शास्त्रों में लिखित बातें मैं आप सभी को बताया हूं। तो इसमें आपके मन में अभी भी शंका हो तो उसे बिल्कुल दूर कर दें और जो भी बातें मैं आप सभी से बताया हूं उसे आप अपने नवरात्र व्रत के दौरान करने का पूर्ण प्रयास करें। और उसके बावजूद अगर आपको पूजा के दौरान कोई त्रुटि हो जाती है, जिसका आभास आपको हो जाता है कि मैंने गलती की है, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। माता रानी सबके प्रिय हैं और सब उनके पुत्र हैं, पुत्री हैं। तो एक माता अपने पुत्र या पुत्री को तुरंत क्षमा कर देती है, लेकिन आपको क्षमा याचना करनी पड़ेगी, तभी माता आपको क्षमा करेगी। आपसे भूल हो गई हो, आपने गलती से कुछ खा लिया हो, आप देर तक सो गए हो, आपने आरती एक समय की नहीं की, आप क्षमा मांगे हैं, माता कारणवश, विवश, अज्ञानवश मैंने ये गलती कर दी है, आप अपना बालक समझ के मुझे क्षमा करिए और इस भूले भक्त को फिर से आप अपने शरण में ले लें। ऐसा प्रार्थना करके आप पुनः पाठ करने लगे। देखिए माता रानी है, वो सबकी माँ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वीडियो ज़्यादा लंबा मैं नहीं करना चाहता हूं। अगर जानकारी आप सभी को पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद। जय माता दी।